दोस्तों एक्सेल के इस अमेजिंग चैप्टर में आप सबका स्वागत है, जहां पर आज हम सीखेंगे क्यूआर कोड जनरेट करना। नॉर्मली आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो कि मैंने कुछ क्यूआर कोड जनरेट किया हुआ है, कुछ डेटा का, वेबसाइट का, एक्सेट्रा। और मैं आपको बता दूं कि जितने भी क्यूआर कोड है इनको क्रिएट या जनरेट करने के लिए मैंने किसी भी फॉन्ट को अलग से डाउनलोड नहीं किया और अलग से इंस्टॉल नहीं किया। तो एक्सेल में ही आपको एक फीचर मिलता है जिसकी मदद से आप बड़ी आसानी से क्यूआर कोड जनरेट कर सकते हैं, वो भी प्रोफेशनल वे में। सो मेक श्योर कि आप इस वीडियो को पूरा देखें और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तो बिना किसी देर के शुरू करते हैं इस वीडियो को। अब नॉर्मली आ जाते हैं मैं एक्सेल पे, जहां पे आप देख सकते हो कि मैंने एक ब्लैंक शीट ली हुई है। अब इसमें सबसे पहले हमें करना क्या है, देखो बेसिकली अगर हम बात करें जो हमारा क्यूआर कोड है वो स्क्वायर पोर्शन में और उसका साइज थोड़ा सा बड़ा है, और अगर हम अब कंपेयर करें अपने सेल से तो इस सेल का साइज जो है वो थोड़ा सा छोटा है। तो सबसे पहले तो हम इसका जो साइज और अलाइनमेंट है वो एडजस्ट करेंगे। वो कैसे, देखिए इसके लिए सबसे पहले जितने एरिया तक आपको क्यूआर कोड जनरेट करना है, जैसे मान लेते हैं कि हमें चार ही लेवल तक क्यूआर कोड जनरेट करना है, तो हमने यहाँ पे चार रेंज को सेलेक्ट किया। इसके बाद यहाँ पे आपको फॉर्मेट वाले ऑप्शन में जाना है और यहाँ पे रो हाइट पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो हम साइज है वो ले लेते हैं 55, हमने किया ओके। अब देखो इसकी जो हाइट है वो बढ़ गई। इसके बाद हम यहीं पे जाते हैं फॉर्मेट में और यहाँ ऑप्शन मिलता है कॉलम विड्थ का। इसका साइज है 8.43, तो हम इसका साइज कर लेते हैं 10, हमने किया ओके। अब देखो प्रॉपर जो इसका सिनेरियो है, अगर हम साइज की बात करें तो बिल्कुल स्क्वायर पोर्शन में आ गया है। इसके बाद यहाँ पे जो हमारा कॉलम ए है इसको हम थोड़ा सा यहाँ पे बड़ा कर लेंगे जितने की हमें रिक्वायरमेंट है। इसके बाद हम इस पूरी रेंज को सेलेक्ट कर लेते हैं, जो हमारे चार लेवल ऑफ रेंज है, हमने इसको सेलेक्ट किया और सेलेक्ट करने के बाद हम यहाँ पे जाके ऑल बॉर्डर इस पे अप्लाई कर देंगे ताकि एक अट्रैक्टिव लुक रिप्रेजेंट करे। इसके बाद यहाँ पे आते हैं, हम कोई डेटा लिख लेते हैं, जैसे हमने यहाँ पे डेटा लिख लिया राजेश, नीचे आए हमने यहाँ पे डेटा लिखा यूट्यूब, हमने इस तरह से ये लिख दिया। इसके बाद यहाँ पे आते हैं, हमने कोई नंबर डाल दिया, जैसे nine seven one six eight two double five double six, हमने ये डाल दिया। यहाँ पे आते हैं कोई मिक्स डेटा डाल देते हैं, जैसे हमने डाला राहुल वन टू थ्री फोर, हमने कुछ अलग अलग डेटा यहाँ पे डाला। इसके बाद इस पूरी रेंज को सेलेक्ट करते हैं और इसका अलाइनमेंट जो आगे पीछे आ रहा है इसे सही कर लेते हैं। तो सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आना है, आपको ये वाला जो अलाइनमेंट दिख रहा है मिडल अलाइनमेंट, इस पे क्लिक करना है और ये सेंटर अलाइनमेंट कर देना है। आप देखो कि बिल्कुल तरीके से आ जाएगा। इसके बाद इस पूरी रेंज को सेलेक्ट करते हैं। सेलेक्ट करने के बाद इसका साइज थोड़ा सा बड़ा कर देंगे। फॉन्ट अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो आप चेंज कर सकते हैं, टोटली डिपेंड आप पे करता है। और यहाँ पे हम इसे बोल्ड कर लेते हैं और इटैलिक कर लेते हैं, जैसा आप इसे रखना चाहें। इसके बाद यहीं पे आते हैं और इस पे एक कलर अप्लाई कर देते हैं ताकि इसका लुक थोड़ा और अट्रैक्टिव लगे। अब यहाँ पे बात करते हैं कि आप इसका क्यूआर कोड कैसे जनरेट करोगे। देखो सबसे पहले तो आपको इस सेल को सेलेक्ट करना है और इसके बाद जाना है इंसर्ट वाले ऑप्शन में। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा माई एड इंस, आपको इस पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा ऑफिस स्टोर का, इस पे क्लिक करो और कुछ इस तरीके से एक मेन्यू आपके सामने आ जाएगा। हम यहाँ सर्च में जाएंगे और सिंपल लिखेंगे क्यूआर कोड, सिर्फ सिंपल इतना लिखना है और सर्च पे क्लिक करना है।
क्लिक करने के बाद आपको देखो नंबर ऑफ ऑप्शंस मिल जाते हैं। आपको जो सेकंड ऑप्शन मिल रहा है क्यू आर फॉर ऑफिस, हम इस पे ऐड पे क्लिक करेंगे और यहाँ कंटिन्यू कर देंगे। जैसे ही आप इसे कंटिन्यू करोगे आपको यहाँ पे साइड में क्यू आर फॉर ऑफिस करके एक डायलॉग बॉक्स मिल जाएगा। सबसे पहले जिसके लिए हमें क्यू आर कोड जनरेट करना है वो एक नाम है राजेश। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे आएंगे इस वाले मेन्यू में और यहाँ पे आपको कस्टम सेलेक्ट करना है और यहाँ पे आना है और हमें ये नाम लिख देना है। हमने लिख दिया यहाँ पे राजेश और इसके बाद आप देखोगे नीचे इसका क्यू आर कोड जनरेट हो जाता है। फिर आपको यहाँ पे इंसर्ट पे क्लिक करना है और इसका जो क्यू आर कोड है वो बिल्कुल उसी साइज में देखो बिल्कुल फॉर्मेट तरीके से वहां पे आ जाता है। इसके बाद आते हैं यहाँ पे यूट्यूब के लिए। तो यूट्यूब क्या है, एक वेबसाइट है, तो इसका क्यू आर कोड हम कैसे जनरेट करेंगे, इसके लिए इस मेन्यू में जाएंगे और जो दूसरा ऑप्शन है एच टी टी पी एस, आपको इसे सेलेक्ट करना है और फिर यहाँ पे लिखना है W W dot YouTube dot com. हमने लिखा और यहाँ पे आप देखो इसका क्यू आर कोड यहाँ पे H T T P S W W dot YouTube dot com, इसका क्यू आर कोड जनरेट हो जाएगा। आपको इंसर्ट पे क्लिक करना है और फिर इसे अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेना है कुछ इस तरह से। इसी तरह से अगर हम इस मोबाइल नंबर की बात करें तो वो कैसे करेंगे, वो हम करेंगे यहाँ कस्टम में जाके। तो हम कस्टम पे गए और जो ये नंबर है वो हमने यहाँ पे लिख दिया, जैसे nine seven one six eight two double five double six हमने लिखा और इसका क्यू आर कोड जनरेट हमने यहाँ पे कर दिया इसे इंसर्ट बड़े ही आसान तरीके से, और ये आ गया। इसके बाद हमारा लास्ट डेटा है राहुल वन टू थ्री फोर, तो ये भी कस्टम में ही आ जाएगा। तो हमने यहाँ पे लिख दिया Rahul one two three four, ये आया क्यू आर कोड। आप चाहो तो इसका कलर भी चेंज कर सकते हो, जैसे अगर आपको ब्लू में क्यू आर कोड चाहिए तो आप ब्लू कलर ले सकते हैं, आप रेड कलर ले सकते हैं, जैसा क्यू आर कोड आपको चाहिए वैसा आप यहाँ पे ले सकते हैं। फिलहाल हम ब्लैक ही ले लेते हैं और इसे इंसर्ट कर लेते हैं और ये आ गया कुछ इस तरह से। तो ये तो आप समझ गए कि आप क्यू आर कोड कैसे जनरेट करोगे। अब बात करते हैं कि इसी क्यू आर कोड को हम एक बार चेक करके देखते हैं गूगल पे कि इस क्यू आर कोड में जो डेटा हमने डाला है वही आ रहा है या कुछ और आ रहा है। तो इसके लिए करते क्या है, सबसे पहले कोई सा भी एक क्यू आर कोड हम सेलेक्ट कर लेते हैं। हमने इसे यहाँ से कर लिया कॉपी, फिर हम पावर पॉइंट में जाते हैं और इसे कर देते हैं पेस्ट। यहाँ पे लाने के बाद इसे बड़ा कर देते हैं, क्योंकि जाहिर सी बात है अगर हम गूगल पे चेक करना चाह रहे हैं तो हमें इसे इमेज में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो मैं इसे यहाँ पे इसका स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ। हमने ले लिया इसका स्क्रीनशॉट और स्क्रीनशॉट लेने के बाद हम सिंपल गूगल पे आते हैं और यहाँ आने के बाद हमें लिखना है Q R code online reader. देखो सबसे ऊपर आ गया, इस पे क्लिक करना है और second option read Q R code, तो हम इस पे क्लिक कर देते हैं। इसके बाद अपलोड फाइल है, हम इस पे क्लिक करते हैं। नॉर्मली आपका जो पिक्चर वाला फोल्डर है उसमें स्क्रीनशॉट आ जाएगा जो मैंने लिया है, और इसको सेलेक्ट करते हैं, ओपन करते हैं और यहाँ पे बोलते हैं रीड बार कोड। तो हमने रीड किया, अब देखो डेटा को रीड कर रहा है क्यू आर कोड को और बता रहा है क्या लिखा रहा है इसमें, राजेश, जो कि आप देख पा रहे हैं। इसके बाद एक बार जो हमने वेबसाइट का डाला था यूट्यूब, हम एक बार वो भी चेक कर लेते हैं। तो इसके लिए दोबारा क्या करेंगे, इस वाले क्यू आर कोड को हमने किया कॉपी पावर पॉइंट में आए, पुराने वाले को हमने कर दिया डिलीट, इसको कर दिया पेस्ट। साइज इसका थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं। इसके बाद इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे हम और स्क्रीनशॉट लेने के बाद सिंपल यहाँ पे जाते हैं और अनदर इमेज पे क्लिक करते हैं। अपलोड फाइल पे क्लिक करके इस वाले क्यूआर कोड को अपलोड कर देते हैं और रीड करते हैं। अब रीड करने के बाद देखते हैं कि हमें क्या बता रहा है, जो कि उसमें लिखा था हमने H T T P S W W dot YouTube dot com. तो इस तरह से आप बहुत ही आसान तरीके से क्यूआर कोड जनरेट कर सकते हैं। आई होप कि गाइस ये क्यूआर कोड जनरेशन का जो वीडियो है वो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छे लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही कमेंट करके अपना फीडबैक जरूर दें। Thank you.